Friends, welcome back our YouTube channel online study point run. आज के इस वीडियो के माध्यम से हम शुरू करने वाले हैं fluid dynamics पार्ट वन। सबसे पहला हमने चैप्टर लिया है काइनेमेटिक्स। इसका जो मेन सबसे ज़्यादा क्वेश्चंस जो पूछे जाते हैं इक्वेशन ऑफ कंटिन्यूटी पर आधारित पूछे जाते हैं। तो जो है हम ज़्यादातर आपको वीडियो देंगे और कोशिश हमारी बिल्कुल रहेगी कि आपको जनवरी तक जो है सिलेबस जो है काफ़ी हद तक हम करा देंगे आपका, ठीक है। तो देखिएगा कैसे क्या करना है। देखेंगे पहला जो चैप्टर आप जानते ही है, जो पहला वीडियो चाहे किसी का भी हो, कोई सा भी टॉपिक हो, तो पहले उसके Introduction में चलते हैं, है ना। उसमें कुछ डेफिनेशंस होती हैं, कंसेप्ट होते हैं, कुछ एग्जाम्पल्स को लेकर के किया जाता है। वैसे भी आपने कई टीचिंग स्किल्स पढ़े होंगे, जैसे आपने पढ़ा होगा नॉन टू अननोन, मीन्स क्या है, ज्ञात से अज्ञात की ओर, यानी पहले हम जो बेसिकली चीज़ें हैं फिर हम उनको लेते हुए चलेंगे, कंपेयरिंग करते हुए आगे बढ़ते चले जाएंगे। और जो भी हमारे रूल्स हैं हमारे, चाहे जो है <clears throat> Lagrangian, जो भी इम्पोर्टेंट हमारे टॉपिक्स होंगे fluid dynamics के अंतर्गत, वो हम जो है सभी आपको डिस्कस और विस्तार से कराएंगे। चलिए ज़्यादा समय ना लेते हुए हम शुरू करते हैं। देखिएगा पहले क्या है अबाउट this video में हम क्या करेंगे, Introduction, डेफिनेशंस कुछ जानेंगे और साथ में कुछ एग्जांपल्स भी करते चले जाएंगे। चलिए देखते हैं पहले हमें क्या है मेन, हम Introduction पर मीन्स इसके थोड़ा चलेंगे हम फ्लड, फ्लड मैकेनिक्स क्या होती है, क्योंकि कभी-कभी क्या होता है असाइनमेंट हमें मिलता है ज़्यादातर, तो उसमें जो वाइवा होते हैं उसमें कभी-कभी जो है छोटी-छोटी चीज़ें पूछ लेते हैं कि जो है फ्लड मैकेनिक्स क्या है, fluid dynamics कैसे आई, ये सब जो है कर लिया जाता है ना। तो इस प्रकार से हम पहले उसका विस्तार से करेंगे। पहले हम हेडिंग डाल लेते हैं, क्या डाल लेंगे हम, फ्लड मैकेनिक्स, ठीक है। फ्लड मैकेनिक्स क्या होती है जी, ठीक है। फिर हम पढ़ेंगे डायनामिक्स क्या है, ठीक है, फ्लड मैकेनिक्स, ठीक है। फ्लड मैकेनिक्स क्या होती है, इसकी थोड़ी डेफिनेशंस पर हम जो है चर्चा करेंगे, फिर जो है हम आगे बढ़ेंगे, ठीक है। तो हम लिख सकते हैं ये क्या होती है, किसी ब्रांच होती है विज्ञान की, तो हम कह सकते हैं क्या, फ्लड, फ्लड, माफ़ी चाहता हूँ मेरी हेड राइटिंग थोड़ी ठीक नहीं है, लेकिन कोशिश बिल्कुल रहेगी कि आपको समझ में आए मैं ऐसा लिखूँ, ठीक है। Fluid mechanics is that, is that branch, branch of किसकी, साइंस की कह सकते हैं, ठीक है, या फिजिक्स भी आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। साइंस विच, अब जिसमें हम क्या करेंगे, डील्स करेंगे, विच डील्स, विच डील्स उसी के नाम में छिपा हुआ फ्लड्स है ना, तो हम कह सकते हैं which deals with, the behaviour, behaviour किसका, फ्लूइड्स का, तो हम लिख सकते हैं behaviour, behaviour of fluids, fluids at rest. देखिए अभी हम बताएंगे इसके तो बारे में पूर्ण डिस्कस करके हम बताएंगे, as well as in motion, ठीक है, मोशन, ठीक है। जिस प्रकार से आपने सॉलिड स्टेट फिजिक्स में पढ़ा होगा कि जो हमारा मैटर रहता था, जो सॉलिड रिजिड बॉडी होती थी, उसमें क्या होता था, जैसे ये सपोज ये पेन ही हमारा क्या है, एक रिजिड बॉडी है, मान लीजिए कि रिजिड बॉडी है, तो क्या होगा, या तो पेन ये रेस्ट में रहेगा, तो हम रेस्ट में करते हैं तो उसके लिए ब्रांच कौन सी बनी है, स्टैटिक्स बनी है, ठीक है। अब यदि ये मूव करने लगेगा तो इसके लिए कौन सी ब्रांच बन गई थी, डायनामिक्स बन गई थी, है ना। इसी प्रकार से हमारा जो फ्लूइड मैकेनिक्स के अंतर्गत चलता है तो हमारा जल कैसा हो सकता है, हमारा रेस्ट में भी तो हो सकता है जल, जैसे तालाब में जो है आपका जल भरा हुआ तो वो कैसा है, रेस्ट है हमारा, तो उस पर जो अध्ययन करेंगे तो वो क्या है हमारा स्टैटिक, मतलब जो है अब अभी हम ब्रांच बताएंगे उसी के अंतर्गत जो टाइप्स तो उसमें बताएंगे, है ना। तो इस प्रकार से उसके बिहेवियर के बारे में हम अध्ययन करेंगे, कैसे करेंगे, उसमें एनर्जी, फोर्स, यानी सभी कुछ कर सकते हैं हम, ठीक है। बिहेवियर वो क्या हो सकता है, रेस्ट भी हो सकता है, एज वेल एज मोशन भी कर सकता है, ठीक है। हम यहाँ से कह सकते हैं तो इसकी कितनी ब्रांच में इसको विभक्त किया जाता है वो देख लीजिए, ठीक है। यदि हम विशेषता देखा जाए तो जो हमारी fluid dynamics होती है, fluid dynamics, ठीक है, मैं देखो आप डेफिनेशन सब कुछ सीखे हुए हैं, है ना, खाली मुझे थोड़ा आपको एक्सप्लेन करके आपको सिंप्लीफिकेशन करना होता है, है ना। मेनली डेफिनेशंस तो बुक में आपको मिल जाएंगे, लेकिन मैं आपको सिंप्लीफिकेशन करके दूंगा कि कैसे क्या हो, ये चीज़ कहाँ से कैसे आई है, है कि नहीं। चलिए देखते हैं फ्लूइड मैकेनिक्स क्या है। तो फ्लूइड मैकेनिक्स की हमारी तीन ब्रांच कैसी हो गई, हमारी थ्री ब्रांच हो गई, ठीक है। इस प्रकार से हम देखेंगे। अभी हम फ्लूइड को आपको बहुत विस्तार से बताएंगे तब वो आपको क्लियर होता चला जाएगा आगे जैसे ही, ठीक है। जो फ्लूइड मैकेनिक्स को हम तीन प्रकार से कर सकते हैं, यानी कि कोई स्टेट यदि रेस्ट में है हमारा सब्सटेंस मीन्स है फ्लूइड, तो हम जो उस जो हमारी वो बनती है ब्रांच उसको हम बोलते हैं फ्लूइड स्टैटिक्स। कौन सी बनती है, फ्लूइड स्टैटिक्स। और यदि वो मूव कर रहा है, क्या कर रहा है, फ्लो हो रहा है, मीन्स क्या है, फ्लूइड जो है हमारा वो फ्लो हो रहा है, तो हम कह सकते हैं कि वो हमारी जो ब्रांच बनेगी वो कौन सी बनेगी, डायनामिक्स बनेगी, ठीक है। और देखिए अब वो मूव भी कर रहा है, तो अब जैसे हमें कोई तरल है वो मूव कर रहा है, सपोज यहाँ से लगातार मूव कर रहा है, मूव करेगा तो हम इसमें ये पता लगाते हैं कि हम जो मूव क्यों कर रहा है, क्या वजह है, कौन सा फोर्स लग रहा है, तो इन सब का डिस्कशन इसमें किया जाता है। एक अलग से ब्रांच और बना दी गई है फ्लूइड फ्लड काइनेमेटिक्स कौन सी बना दी गई है, काइनेमेटिक्स। लेकिन अब ज़्यादातर बुक्स में आप देखा जाएगा तो इन दोनों को एक साथ ही अध्ययन करने लगी हैं। कैसे? Fluid dynamics और जो फ्लड काइनेमेटिक्स होता है इनको एक साथ लेकर के चलते हैं। मेनली बुक्स में आप देखिएगा तो जो है Fluid dynamics वाले ही है, उसी के अंतर्गत जो है हम काइनेमेटिक्स का भी अध्ययन कर लेते हैं, है ना। वैसे देखा जाए तो इसमें जो हम एनर्जी का नहीं करते हैं, इसमें जो जो हमारा तरल द्रव है, मीन्स जो हमारा फ्लड है, उसी के निहित गुणों का अध्ययन करते हैं काइनेमेटिक्स में, ठीक है। तो ये होता है हमारी इस प्रकार से। लेकिन ज़्यादातर मेनली बुक्स में, आपकी बुक में ही होगा, आप देखिएगा तो देखिएगा डायनामिक Fluid dynamics होगी, उसमें काइनेमेटिक्स का चैप्टर भी होगा, है ना। तो इस प्रकार से ये एक ही माना गया है। तो मेनली देखा जाए तो हमारे टू टाइप्स ही होती है, फ्लड स्टैटिक्स और Fluid Dynamics. Fluid Dynamics के अंतर्गत ही हम काइनेमेटिक्स का अध्ययन भी कर लेते हैं, ठीक है। इतना आप समझ गए होंगे फ्लूइड मैकेनिक्स क्या है। चलिए अब जाते हैं हम मेन टॉपिक हमारा हाइड्रोडायनामिक्स क्या होती है, ठीक है। हाइड्रोडायनामिक्स हम समझेंगे। तो देखिए हाइड्रोडायनामिक्स क्या है, इसकी मैं टू डेफिनेशंस बताऊंगा आपको, जो सुइटेबल लगे। वैसे ये पूछा नहीं जाएगा हाइड्रोडायनामिक्स क्या है, इसकी डेफिनेशंस नहीं पूछी जाएगी, लेकिन नॉलेज जरूरी है। नॉलेज आपको कहीं भी काम आ सकता है, है ना, जहाँ ज़रूरत होगी तो आप सीख सकते हैं, बाहर जनरली आप जो है सीख सकते हैं। तो वो क्या है वो समझिए। तो क्या है, ये भी एक ब्रांच होती है, तो हम यहाँ से कह सकते हैं हाइड्रोडायनामिक्स है वही हमारा जो फ्लड, हाइड्रो भी एक फ्लड टाइप का ही है, ठीक है। Hydrodynamics, dynamics is that branch of physics. देखिए आपको कहीं कहीं पे फिजिक्स भी लगेगा क्योंकि फिजिक्स की भी अपनी ब्रांच है और मैथमेटिक्स की भी है, तो आप चाहे तो जो भी आप एप्ली यहाँ पे एप्ली कर देंगे तो वो चल जाएगा, ठीक है। Hydrodynamics is that branch of, आप मैथमेटिक्स कह सकते हैं अथवा क्या कह सकते हैं, फिजिक्स भी आप कह सकते हैं, ठीक है। दोनों एक दूसरे पर रिलेटेड रिलेटेड है, तो आप यहाँ पर फिजिक्स भी अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। Physics which which deals which deals, दोनों ही डेफिनेशन ऐसे दूंगा कि लगभग एक जैसी लगेंगी, आप जो है जो आपका अच्छा सेंस मिल जाएगा उन्हीं को आप जो है सीख लीजिएगा, ठीक है। वे क्या क्या हमने कहा विच डील्स विथ है, विथ हम यहाँ से चलो विथ है, ठीक है, विथ है द मोशन, यानी जो गति करता है flow, motion of fluid, fluid fluids and देखिए मोशन भी कर सकता है, है ना, तो and and the force forces acting acting on solid bodies, solid, अभी हम समझा देंगे आपको, एक्सप्लेन कर देंगे, सॉलिड बॉडीज, सॉलिड बॉडीज, ठीक है, इमर्स्ड immersed, एक ऐसे, सॉरी इसका एक ऐसे कट कर दीजिएगा, immersed in fluids and in motion, motion related, relative to them. ठीक है, अब इसको समझिए क्या कह रहा है, डेफिनेशन क्या कह रही है उसको समझिए। देखिए, hydrodynamics is that branch of mathematics. Hydrodynamics क्या है, एक गणित की शाखा है, which deals with the motion of fluids, जिस, जिसके अंतर्गत हम जो फ्लूइड्स की गति का और the force acting on the solid bodies immersed in fluids, यानी कि जो जैसे, जैसे आपने एक गिलास लिया उसमें कोई सॉलिड बॉडी डाल देंगे तो उस पर क्या प्रभाव पड़ेगा उसका भी अध्ययन करते हैं। है तो लिक्विड में डली हुई है वो, वो सॉलिड बॉडी, तो उसका अध्ययन करेंगे। और साथ ही हम क्या करेंगे, in motion related to them, और उनके साथ जो गतियों में जो संबंध होगा उसका भी अध्ययन करेंगे। तो जो है वो इस इतनी चीज़ें जो है हम हाइड्रोडायनामिक्स के अंतर्गत हमारी आती हैं। ठीक है, आप समझ गए होंगे इस डेफिनेशंस को। यदि ये डेफिनेशन समझ में नहीं आई तो आप एक जो है इसको संक्षिप्त में ऐसा भी हम कह सकते हैं, वो कैसे समझिएगा, क्या हाइड्रो डायना, थोड़ा मुझे स्पीड में लिखना पड़ रहा है क्योंकि लिखने वाला जो टॉपिक है हमारा तो उसमें लिखना पड़ेगा मुझे ज़्यादा। ठीक है, इज डेट, ठीक है, ब्रांच, ब्रांच ऑफ मैथमेटिक्स, मैंने क्या बताया इसमें भी आप जो है वैसा ही यूज कर सकते हैं जो आपको सुइटेबल लगे। मैथमेटिक्स, ठीक है, mathematics which, which deals, which deals, deals the, sorry with भी इसमें लगेगा हमारा, विथ है क्योंकि विथ साथ साथ होता है ना इसमें, विथ है द मोशन, यहाँ तक तो आपकी वो सेम है, मोशन ऑफ फ्लड, फ्लड्स अथवा डेट, ये सिंपल है, that of bodies, bodies in fluid. जी आपको बिल्कुल क्लियर हो गई होगी, है ना। तो आप जो है इसको भी कर सकते हैं, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है आपको कौन चाहिए। ठीक है, देखिए ये भी हमारी वही है, ये जो ये कह रहा है वो यही कह रही है। क्या कह रहा है कि खाली इसमें इतना जो था हमने वो एक्स्ट्रा कर दिया। कैसे, hydrodynamics is that branch of mathematics which deals, यानी जिसके अंतर्गत हम अध्ययन करते हैं, with the motion of fluids, यानी गति, और साथ में जो फ्लूइड में बॉडीज हैं हमारी रिजिड बॉडी, उसका भी अध्ययन करते हैं हम हाइड्रोडायनामिक्स के अंतर्गत। ठीक है, इतना आप समझ गए होंगे। चलिए अब आते हैं हम फ्लड। हम बहुत देर से फ्लड फ्लड की बात करें, आखिर ये फ्लड है क्या, चलिए देखते हैं फ्लड क्या है। ठीक है, देखिएगा फ्लड देखेंगे अब।
फ्लड क्या होता है उसको हम अच्छे से समझेंगे, ठीक है। चलिए, वैसे देखा जाए तो आप जो फ्लड जो है द्रव यानी आप तरल, आप बहुत छोटी कक्षाओं से भी पढ़ते चले आए हैं कि फ्लड क्या होता है, जिसकी आकृति जो होती है वो क्या हो जाती है, समय समय पर चेंजमेंट हो जाए यदि उस पर जो हम शेयरिंग फोर्स लगाएं, यानी कि जिसकी आकार भी कोई निश्चित ही नहीं होता है हमारा। नहीं जी, हम जो है सिंपल डेफिनेशंस पढ़ते आए तो ये डेफिनेशंस यहाँ नहीं हम लिखाएंगे, हम वही लिखाएंगे जो मैथ जो हायर एजुकेशंस के लिए Perfect होती है, ठीक है। तो हम यहाँ से लिखेंगे वही वाली डेफिनेशन। तो हम लिख सक-, लिखेंगे a fluid, a fluid is a substance, substance which, which is capable, capable, capable of flowing, यानी जो बहने बहते हैं, है ना, फ्लोइंग, फ्लोइंग एंड, और साथ में क्या है, जब कोई फ्लो करेगा तो अपनी आकृति को भी चेंज कर देगा। जैसे उसमें ग्लास में उसकी आकृति कुछ और है, यानी वो क्या करेगा, जब फ्लो करने लगेगा तो उसकी जो डिफॉर्म हो जाएगी उसके जो आकृति है, है ना। तो हम कह सकते हैं यहाँ से flowing and deform, deforms continuously, continuously under, under the action of shearing. ये मैंने ये समझना हमें शियरिंग फोर्स, अभी हम बताएंगे शियरिंग फोर्स क्या होता है। पहले तो फ्लड से आपको तक दिखाना है शियरिंग फोर्स क्या है। जैसे आपने एक गिलास में पानी भरा हुआ, उसमें शियरिंग फोर्स लगाया। शियरिंग का मतलब होता है कोई अपरूपण, मतलब क्या है, टेंजेंशियल। इसी शियरिंग फोर्स को क्या बोलते हैं, टेंजेंशियल। जैसे आपने इसको ऐसे लगा दिया तो क्या होगा, गिलास कल जाएगा, मतलब पलट जाएगा। पलटेगा तो क्या होगा, वो जो लिक्विड है मीन्स हमारा जो फ्लड है वो क्या हो जाएगा, मोशन करने लगेगा, मीन्स क्या होने लगेगा, वो फ्लो होने लगेगा। तो यानी शियरिंग फोर्स के अकॉर्डिंग क्या कहते हैं, जब कोई हम उसमें शियरिंग फोर्स लगाएं किसी भी सब्सटेंस में, यदि वो क्या करने लगे, डिफॉर्म कर ले, और साथ में क्या कर ले, डिफॉर्म मीन्स क्या है, अपनी आकृति को चेंज कर ले, साथ में क्या करने लगे, वो फ्लो करने लगे। तो ऐसे ही जितने भी हमारे सब्सटेंस होंगे वो क्या कहलाएंगे, हमारे फ्लूइड कहलाएंगे। अभी हम शियरिंग फोर्स पढ़ेंगे तो उसमें और अच्छे से आप समझ जाएंगे शियरिंग फोर्स होता क्या है, किस प्रकार से ये डिफाइंड होता है, ठीक है। अभी हमारी टॉपिक भी यही आने वाला है, शियरिंग फोर्स क्या होता है, ठीक है। लेकिन उससे पहले एक और इसमें कुछ चीज़ें छूट रही हैं, उसको भी हम जो है डिफाइन कर देते हैं। देखिए, आप जानते हैं मैटर की हमारी कितनी स्टेट होती हैं, आप छोटी कक्षाओं से पढ़ते आए हैं, कौन-कौन सी होती हैं, सॉलिड होती है, ठीक है, मेनली ये होती है। वैसे तो देखा जाए तो अब प्लाज्मा को भी मानने लगे हैं, है ना, इस प्रकार से कई स्टेट मानने लगे हैं, लेकिन जो मेनली हमारी वही यूज होती हैं, ठीक है। जो मेन पढ़ते आए हैं कौन कौन सी, लिक्विड, लिक्विड, फिर हमारी एक और होती है gas। gas को एक और यहाँ पर हम पढ़ेंगे वेस्पर, वेपर। क्या पढ़ेंगे हम? वेपर मीन्स वाष्पन, ठीक है, ये होती है। तो जो फ्लड होती है हमारे क्या होती है, gas भी तो एक हमारी फ्लो करने वाला सब्सटेंस है। तो हमारी ये जो टू निकल के आती हैं इसी के अंतर्गत जो है हम क्या करते हैं, फ्लड, क्या करते हैं हम, फ्लड है ये हमारी, ठीक है, इन्हीं का अध्ययन करती हैं तो हमारा जो Fluid Dynamics कहलाती है, ठीक है। तो आप समझ गए होंगे। चलिए अब हम देखेंगे क्या शियरिंग स्ट्रेस और शियरिंग स्ट्रेन क्या होता है, है ना, तो उसको समझेंगे। देखिए शियरिंग स्ट्रेस समझने के लिए हमें सबसे पहले Surface Force समझना पड़ेगा। देखिए Surface Force होता क्या है उसके समझिए। Surface Force जो है हमारा यानी सतह पर लगने वाला है, जो उसका पृष्ठीय पृष्ठ होता है उस पर लगने वाला फोर्स। देखिए तो ये जो है दो प्रकार की हमारी फोर्स उत्पन्न करता है या स्ट्रेस कह सकते हैं उत्पन्न करता है। एक होता है हमारा नॉर्मल, क्या होता है, Normal Force, ठीक है, और एक जो होता है हमारा टेंजेंशियल, क्या होता है, टेंजेंशियल, टेंजेंशियल फोर्स। हम दो प्रकार से जो है कर सकते हैं एप्लीकेबल, नॉर्मल या टेंजेंशियल, ठीक है। अभी हम बताएंगे फिगर से आपको एक्सप्लेन करेंगे, ठीक है। जो टेंजेंशियल होता है इसी को बोलते हैं हम शेयरिंग, क्या बोलते हैं इसी को, शेयरिंग फोर्स कहते हैं, या इसी को स्ट्रेस कह सकते हैं, ठीक है। अभी हम इसको और define force F O R C E, ठीक है, Normal Force, टेंजेंशियल फोर्स। लेकिन जब ये यूनिट में कार्य करने लगता है तो वो बन जाता है शियरिंग स्ट्रेस। क्या बन जाता है, स्ट्रेस। स्ट्रेस की डेफिनेशन क्या होती है, एफ अपॉन ए, मीन्स एक यूनिट इकाई में करने वाले tangential force means shearing force को ही हम क्या कह देते हैं, जो है हमारा शियरिंग स्ट्रेस कह देते हैं। अभी हमारा आने वाला है, अभी हमने क्या पढ़ा है, Normal Force क्या होता है। जैसे हमने कोई कंपाउंड लिया, जैसे ये हमारा कहें तो गिलास है, मेरी आर्ट जो इतनी ठीक नहीं है लेकिन फिर भी समझ जाइएगा। इस प्रकार से हमारे पास देखा जाए तो ये इस प्रकार से हमारा ये भरा हुआ है इसमें जल। देखिए जब इस पर हम ऐसे बल लगाते हैं, ऐसा लगाया इसमें, ऐसा लगाएंगे तो क्या होगा, ये थोड़ा दबेगा, है कि नहीं। अब ऐसा तो है नहीं है कि आप जो है वाटर लिया, वाटर को ऐसे पकड़ेंगे, ऐसे ऊपर उठाएंगे तो पूरा वाटर खींचता हुआ चला आएगा, ऐसा तो होता नहीं है, होता है क्या नहीं, मतलब क्या है, संपीड़ित कर सकते हैं हम इसको, है ना, ठीक है। लेकिन हाँ gas में यदि देखा जाए, यदि उसका पिस्टन उठाएंगे तो वो गैसें फैलती हैं, लेकिन ये ऐसा नहीं करता है, है ना। तो इस प्रकार जैसे ऐसा फोर्स लगाया तो जब ये अभिलंबवत लगता है, नॉर्मल का नाम ही हमारा क्या होता है, परपेंडिकुलर, मैथमेटिक्स भाषा में कहें तो परपेंडिकुलर। जैसे ही ऐसे लगाएं तो मीन्स क्या होता है, यस ये वाला फोर्स हमारा क्या होता है, नॉर्मल। लेकिन टेंजेंशियल क्या होता है, जैसे ये सतह है, सतह सतह पर ऐसा फोर्स लगाएं, यानी इसको गिलास को हम ऐसा करेंगे तो क्या होगा, ये जल जो है वो इस यहाँ की सतह क्या पहुँच जाएगी, यहाँ, मीन्स ये थोड़ा इस प्रकार से हो जाएगा, समझिएगा कैसे। तो यहीं से हमारा जो है स्ट्रेन समझ में आ जाएगा आपको, ठीक है, क्या होती है स्ट्रेन भी आपको समझ में आ जाएगी। तो आपका जल कुछ ऐसा हो जाएगा, आप करके भी देख सकते हैं प्रैक्टिकली, घर में वाटर गिलास रखा होगा, आप जो कर सकते हैं। देखिए यदि एक हम सॉलिड की भी बात करें, देखिए समझ आना है मुझे, आप जो है ये डेफिनेशन पढ़ चुके हैं जी, ठीक है, बुक में ही। देखिए ये हमारा सॉलिड है यानी रिजिड बॉडी है। यदि हम रिजिड बॉडी को दबाएंगे भी, यानी काफ़ी दबाने पर भी इसमें थोड़ी सी अल्प विकृति होती है, यानी स्ट्रेन क्या होता है, थोड़ा सा खिसकेगा और जी यहाँ आ जाएगा, जिस सतह कहाँ ये यहाँ यहाँ आ जाएगी और ये जो है यहाँ चलिए, यानी इसमें थोड़ा सा परिवर्तन इस प्रकार से आएगा, ठीक है। आपने हुक्स ला पढ़ा होगा इंटरमीडिएट में, तो उसमें आपने अच्छे से देखा होगा, उसमें अपरूपण जो दृढ़ता गुणांक निकलता है, रिजिडिटी मॉडुलस निकलता है, तो उसी में देखना। तो देखो आपका इतना ज़्यादा ये जो आता है ये थीटा मान लेते हैं, है ना। तो अभी ये निकलेगा आपका यूज होगा यहाँ पर, ठीक है। तो वही मैं बताने के, इसमें देखो ज़्यादा हो जाता है, तो वहाँ पर आप यहाँ पर जो आप सॉलिड स्टेट में जो यूज करते थे उसमें क्या करते थे, जो टेन थीटा था, क्योंकि छोटा सा अंतर होता था तो टेन थीटा को हम थीटा मान लेते थे, तभी जो है आपका ईटा निकलता था, क्या एफ अपॉन ए थीटा निकलता था कि नहीं निकलता था, यही निकलता था ना। तो वो क्या होता था, टेन थीटा को थीटा मान ले, लेकिन लेकिन यहाँ पर जो है, यहाँ पर हुक्स लॉ नहीं हम एप्लीकेबल कर सकते। क्यों? क्योंकि आप देख सकते थोड़ा सा भी हम करने पर, थोड़ा सा हम जो लगाएंगे फोर्स ये टेंजेंशियल, तो देखो काफ़ी सारा एंगल हो रहा है, नहीं हो रहा। तो इस प्रकार से यहाँ जो है एप्लीकेबल नहीं होता है। और यहाँ पर आप ठोस है, चूँकि ठोस को आप दबाएंगे भी, कोई भी ठोस लगाएंगे तो थोड़ा क्या होगा, थोड़ा सा भी अंतर होगा, है होगा कि नहीं होगा। तो इस प्रकार से क्योंकि इसके जो कण होते बहुत ही पास पास होते, तो इसमें बहुत ही कम विस्थापन होता है इनकी अणुओं में, जबकि इनमें थोड़ा ज़्यादा होता है, gas में और ज़्यादा होता है। तो ये होता है। तो आप जी समझ गए होंगे टेंजेंसी Normal Force क्या है, टेंजेंशियल फोर्स है क्या, इतना तो आप समझ गए होंगे। अब डालते हैं हम हेडिंग जो है हमारी मेन हेडिंग, शियरिंग स्ट्रेस क्या होता है, ठीक है। शियरिंग स्ट्रेस आपको पूरा मैं समझाते हुए चलूँगा, आगे के जो वीडियो रहेंगे वो बहुत इंपॉर्टेंट रहेंगे। ये तो एक एक नंबर के हैं, यानी कि कम वो रहता है, लेकिन मैं कॉन्सेप्ट समझना आना चाहिए, ठीक है। शियरिंग स्ट्रेस क्या होता है, देखिए शियरिंग स्ट्रेस दो प्रकार के फोर्स से हमारा उत्पन्न होता है। इसमें क्या होता है, आप डेफिनेशन जो है लिख लिख सकते हैं। तो इसमें टू प्रकार के फोर्स एप्लीकेबल करते हैं तब हमारा जो है शियरिंग स्ट्रेस काम करता है। एक तो जो बॉडी है हमारी, मतलब वाटर है जो भी है, तो एक तो हमारा बॉडी फोर्स लगता है, बॉडी फोर्स, एक बॉडी फोर्स होता है, एक हमारा जो है मेन जो रहता है सरफेस, Surface Force. क्या होता है, जो Surface Force होता है तब लगता है, मतलब इसी के अकॉर्डिंग जो है Surface Force लगेगा तो उसमें जो शियरिंग स्ट्रेस भी उत्पन्न हो जाएगा। मीन्स शियरिंग स्ट्रेस क्या बताया मैंने, बताया सरफेस जो फोर्स है हमारा वो क्या होता है, नॉर्मल होता है, टेंजेंशियल के अकॉर्डिंग होता है, यानी टू टाइप टू टाइप से होता है। अभी हम फिगर बताएंगे उसमें एक्सप्लेन करेंगे, होता है कि नहीं होता है। तो क्या होगा, ये सरफेस जो रहेगा टेंजेंशियल, और टेंजेंशियल से ही हमारा क्या उत्पन्न हो जाएगा, शियरिंग स्ट्रेस हो जाएगा। तो यानी टू प्रकार से, बॉडी फोर्स और Surface Force. अब देखिए बॉडी है हमारे पास, ये बॉडी जब इसमें फोर्स अप्लाई करेंगे वो जितनी ज़्यादा हमारा वाटर होगा उतनी ज़्यादा फोर्स लगाना पड़ेगा। तो यानी हम कह सकते हैं जो बॉडी फोर्स होता है, यदि आ जाए कभी ऑप्शन यदि आपके यहाँ पर आती है तो बॉडी फोर्स जो होता है वो उसके जो हमारा सब्सटेंस है उसी के द्रव्यमान के इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनली होता है। ठीक है, समझ गए आप जी, इतना तो समझ जाएंगे। डेफिनेशंस आपकी बुक में आप लिख लेंगे, क्योंकि शियरिंग स्ट्रेस खाली जो है कंसेप्ट समझना चाहिए, क्योंकि जो न्यूमेरिकल आएंगे उसमें हमें हमें जो है शियरिंग स्ट्रेस बहुत ज़रूरी है समझना। ठीक है, ये हो गया आपका हमारा Surface Force, आप समझ गए होंगे। चलिए देखते हैं आगे। ऐसा समझ सकते हैं जैसे हमने एक फिगर बनाते हैं उसको आप एप्लीकेबल कर दीजिए, चाहे आप जैसा भी आप बना लीजिए। सपोज मैंने लो ये बना दिया, जो गिलास गोल रहता तो उसका मैं हमने ऐसा बना दिया। ठीक है, जैसे ये है, पहले इसको एप्लीकेबल करेंगे फिर इसको हम करेंगे। ठीक है, समझ जाइए, कोई दिक्कत नहीं है। जैसे हमने इसमें एक पार्टिकल लिया, इसके सभी दिशाओं में क्या कार्य करेगा, फोर्स अप्लाई करेगा, करेगा या नहीं करेगा, तो इसका नेट क्या होगा, नेट इस वाले पॉइंट का जीरो होगा, होगा या नहीं होगा। तो यानी नेट जो इसमें फोर्स कार्य करेगा वो जीरो, क्योंकि सभी दिशाओं में लग रहा है इसलिए जीरो होगा। लेकिन हम सतह पर देखेंगे, क्या देखेंगे, सतह इसकी कैसी है, गोलाकार होगी, है ना। लेकिन सतह पर हम देखेंगे तो जैसे यहाँ कण है तो इसमें नीचे लगेगा, ऐसे लगेगा, ऐसे लगेगा, लेकिन ऊपर से हम कुछ अप्लाई करेंगे, यानी इसका जो एफ है वो does not equal to zero होगा। क्या होगा जी, does not equal to zero होगा। क्यों होगा, क्योंकि इस स्टेट में यहाँ तो है लग रहा है, लेकिन यहाँ नहीं, यहाँ पर कुछ हम लगाएंगे तो उसमें कुछ अंतर आएगा, तो इस वजह से इसको हम does not equal to zero कह सकते हैं। ठीक है, तो ये इस इस वाली सतह को हमने ऐसा बना लिया। तो इस वाले हमने ये हमने मान लिया जी हमारा किसी लिक्विड का क्या है, हमारा सरफेस है, इसका हमने एक छोटा सा अंश ले लिया जी, हमने सपोज ले लिया डी एस। ठीक है, और डी एस के अंदर हमने एक कोई पी बिंदु ले लिया, क्या ले लिया हमने, पी बिंदु ले लिया। अब इस पी बिंदु में हमने एक Normal Force लगाया इसके लंबवत, यानी ऐसे। तो अब देखिए इसमें थ्री डी तो बना नहीं सकते, तो हमने इसको ऐसे कह दिया कि हमारा ये जो है ये हमारा क्या है, ये सरफेस है। क्या है हमने, सॉरी सरफेस ना कह करके हम इसको हमने कह दिया यहाँ से क्या, ठीक है, समझिए, देखिए सॉरी सरफेस, क्योंकि लंबवत लगाना तो इसको हम नॉर्मल कहेंगे ना, सरफेस थोड़ी कहेंगे। ये हमारा क्या हो गया, Normal Force हो गया। ठीक है, कौन सा हो गया, Normal Force हो गया। अब देखिए सर्विस सरफेस लगाए, अब सतह पर जी है तो सतह आप चाहे बगल लगा दी चाहे इसको, तो हमने ऐसे जैसे सपोज हमने एक अब लगाएंगे टेंजेंशियल भी लग सकता है, क्योंकि ये नॉर्मल का कौन सा लगेगा, Surface Force लगेगा, तो उसमें क्या होगा, टेंजेंशियल भी उत्पन्न होगा, है ना। अभी हम बताएंगे टेंजेंशियल जिस वाले फोर्स में नहीं होता है तो वो जो नहीं होता है तो वो कौन सा हमारा फ्लूइड होता है। अभी हम डेफिनेशंस पढ़ेंगे, आइडियल या Perfect fluid क्या होता है, तो उसमें अभी उसमें अभी और क्लियर होगा आपको, टेंजेंशियल फोर्स उसमें लगता है कि नहीं लगता है, तो वहाँ पर आपको दोनों क्लियर हो जाएंगे, कौन सा Normal Force और ये वाला फोर्स। ठीक है, तो यहाँ से हमारा जी कौन सा हो गया, टेंजेंशियल, कौन सा हो गया जी, टेंजेंशियल फोर्स। आपने वेक्टर नियम पढ़ा होगा, आपने पढ़ा होगा कि इस, यदि इस प्रकार से हमारा कोई है तो इसका जो मैग्नीट्यूड निकलता है, है ना, परिणामी, तो हमारा कैसा निकलता है, इसके जस्ट ऐसे निकलता है। तो इसका जस्ट ऐसे निकला तो ये हमारा क्या होगा, यही तो परिणामी हमारा क्या होता है, सरफेस होता है। क्या होता है, सरफेस, Surface Force होता है, यही तो हमारा होता है, है ना। तो ये जो हमारा फोर्स है इसी को ही हम बोलते हैं क्या, Shearing Stress. क्या बोलते हैं इसी को, Shearing Stress बोलते हैं। ठीक है, इतना समझ गए हैं। अब चलिए हम थोड़ा लैंग्वेज लिखा देते हैं। अभी तो आप इतना समझ, कहीं भी कहीं भी कुछ भी डाउट हो तो हमें कमेंट करके बताइए, हम जरूर आपकी जो है उसका रिप्लाई करने की कोशिश करेंगे। देखिए कैसे, तो माना let capital F is a, इसके बारे में बता रहे हैं हम, इज ए सरफेस, सरफेस, ठीक है, force, surface force acting on किस पर, ds के पॉइंट पी पर। तो हम लिख सकते हैं एक्टिंग ऑन एलिमेंट्री, सॉरी इसकी एलिमेंट्री सरफेस, यानी छोटा जो हमने लिया है ds सरफेस, यदि इसको ना लिखना चाहे आप सीधे ds भी लिख सकते हैं, surface area ds at the point, point small P of surface. थोड़ी लैंग्वेज का थोड़ा समझ जाइएगा, हम बोल भी रहे हैं सरफेस की स्पेलिंग आपको आती है तो आप जो है अपने मन से भी लिख सकते हैं। ठीक है, सरफेस एस। तो देखिए ऐसे तो अब ये एफ के कितने हमारे रिजोल्व पार्ट निकले, एक टेंजेंशियल निकला, एक हमारा Normal Force निकला। तो हम कह सकते हैं resolve part of, resolve part, parts of capital F, capital F means surface force are क्या है हमारे, सपोज इसको हमने कह दिया हमने एफ वन और इसको हमने कह दिया हमने एफ टू। ठीक है, जो हमारे रिजोल्व पार्ट ऑफ एफ के हैं आर, वो कैसे उनकी डायरेक्शन देखेंगे तो कैसी है, आर क्या कह सकते हैं हम, F one and F two, sorry F two which direction, which are direction, जिनकी दिशा कैसी है, तो आप दिशा भी बताना पड़ेगा आपको, डायरेक्शन ऑफ, इसी को यहीं पर कर देते हैं हम, tangent, tangent and normal, normal at P. देखिए हमने बता दिया, दिशा बता दी है, क्या बता दी है कि जो हमने एक कोई फोर्स माना जिसके resolve part F one F two है, तो इसकी जो है वो स्पर्शीय है और इसकी जो है वो अभिलंबत है। ठीक है, दिशा बता दी हमने, तो ये है। तो अब हमारा मेन आएगा स्ट्रेस, यानी यूनिट में, यानी यदि हम इस क्षेत्रफल को एकांक कर देंगे तो उस पर जो बल कार्य करने लगेगा, जो टेंशन टेंजेंशियल फोर्स है, वही क्या बन जाएगा हमारा Shearing Stress बन जाएगा। समझ गए कैसे, इसको एकांक होना पड़ेगा तभी आपका स्ट्रेस बनेगा। अभी तो जी हमारा जी क्या है, इसको हम देखेंगे तो जी अभी हमारा क्या है, शेयरिंग शियरिंग फोर्स बना हुआ है अभी जी, क्या बना है, शियरिंग फोर्स। लेकिन जब हम इसका एरिया जो है यूनिट कर देंगे तब हमारा यही शियरिंग फोर्स हमारा क्या बन जाएगा, शियरिंग स्ट्रेस बन जाएगा। आगे की डेफिनेशन देखते हैं हम, जो अब डेफिनेशन हमारी मेन आ जाएगी क्या, तो हम यहाँ से कह सकते हैं the the normal normal force normal force per unit per unit area. यदि हमारा normal force per unit area होगा तो हम कह सकते हैं is called is called normal stress, normal stress. समझ गए आप, सॉरी दिखा नहीं आपको, सॉरी। एंड और हम कह सकते हैं and the tangential force, tangential force per unit per unit area is called is called shearing shearing stress. क्या हो जाएगा जी, शियरिंग स्ट्रेस हो जाएगा। डेफिनेशन समझ गई होगी या आप समझ गए होंगे, है कि नहीं है, सॉरी, ठीक है। अब इसका एक फॉर्मूला भी हम देखिए, पर यूनिट इसमें भी है, पर यूनिट इसमें भी है, तो हम यहाँ से दोनों के लिए हम कह सकते हैं, इसको हम टाउ से डिनोट करते हैं, यानी हम कह सकते हैं shearing shearing stress means tau बराबर, इसका फॉर्मूला कैसा, पर यूनिट है तो एफ बटे में हम कह सकते हैं यहाँ पर क्या एरिया, यानी एफ अपॉन ए, यानी इन जनरल हम ऐसा कह सकते हैं, ठीक है। या आप यहाँ पर जो है यदि हम इस इसके लिए एक वैसा देखें, यदि यूनिकली देखें तो टाउ बराबर हमने क्या माना है, टेंजेंशियल को एफ वन माना है, उसको एरिया हमने क्या माना है, डी एस, मतलब डी एस, ठीक है। अब डी एस तो छोटे के लिए, पूरे के लिए हम एप्लीकेबल कर देंगे तो एस निकाल लीजिए, ठीक है। तो एस को ऐसा भी मीन्स सीधा सा आप समझ सकते हैं, एफ अपॉन ए फॉर्मूला होता है, तो ये अभी लगेगा, तो इसको आप ध्यान रखिएगा। चलिए आगे देखते हैं जल्दी से, ठीक है। एक्सप्लेन करना पड़ रहा है इसलिए जो है ज़्यादा वीडियो भी लेंथी होने जा रही है, ठीक है। चलिए देखते हैं आगे। अब हम समझ लेते हैं Perfect fluid क्या होता है, ठीक है, तो उसके बारे में जानते हैं। तो Perfect Perfect fluid, अब इसमें हम समझेंगे, इसमें आपको जो हमने बताया था शियरिंग स्ट्रेस और जो है हमारा एक और होता है कौन सा, नॉर्मल स्ट्रेस, है ना, वो कैसे क्या होता है वो समझ लीजिए, अब समझ आएगा। Perfect fluid, तो हम यहाँ से देखेंगे Perfect fluid क्या होता है, इसकी पहले डेफिनेशन समझेंगे, ठीक है। तो Perfect fluid क्या होता है, तो आप देखिएगा आपने एक आइडियल gas और रियल गैसेस पढ़ी होंगी, है ना। जैसे ही आपने रियल और आइडियल गैसेस पढ़ी थी वैसे ही आपका Perfect fluid, चूँकि gas और लिक्विड ही तो हमारा क्या होता है, फ्लूइड है हमारा, है ना। तो जो आपने gas में जिस प्रकार से प्रॉपर आपने डेफिनेशंस पढ़ी वैसे ही यहाँ पर, तो हम क्या कह सकते हैं, a fluid a fluid which is क्या हो, इम कम इन इम इनकम्प्रेसिबल, क्या होना चाहिए वो, इनकम्प्रेसिबल यानी असंपीड्य, इनकम्प्रेसिबल, इनकम्प्रेसिबल एंड साथ में क्या वो having, having no viscosity, no viscosity, viscosity is known as, is known as an perfect, क्या कह सकते हैं हम, perfect, perfect fluid, perfect fluid, ठीक है, Perfect fluid कह सकते हैं हम यहाँ से। इसको हम इस प्रकार से भी डिफाइन कर सकते हैं, यानी कि कैसा ऐसा फ्लड, फ्लड यानी ऐसा तरल पदार्थ जो कि इनकम्प्रेसिबल हो, इनकम्प्रेसिबल हो एंड साथ ही हमारा नो विस्कोसिटी यानी उसकी श्यानता कैसी होनी चाहिए, वो जीरो होनी चाहिए, यानी बिल्कुल भी श्यानता नहीं होनी चाहिए। अब श्यानता शब्द आ गया तो इसको अभी हम नेक्स्ट वीडियो में श्यानता का वीडियो बनाएंगे, उसी में डेरिवेशन कराएंगे। तो देखिए श्यानता सीधे समझ लीजिए, श्यानता क्या होता है। श्यानता क्या है, जो द्रव के कणों के मध्य लगने वाला फोर्स होता है जो उस द्रव को रोकने या रोकने गति करने का विरोध करता है। यानी कि जैसे हमने एक बाल्टी में लिक्विड भरा, ठीक है, यदि उसको हमने हिला देंगे तो कुछ देर बाद क्या हो जाएगा, वो लिक्विड हिलना बंद हो जाएगा, है कि नहीं। वो लिक्विड हिलना बंद क्यों हो गया, क्योंकि उसके अणुओं के मध्य कोई फोर्स विरोध कर रहा होगा उस गति का, तभी तो वो रुक गया। या फिर आप जो है एक, एक गिलास में क्या लें, हनी ले, हनी मीन्स शहद ले लें, और एक, एक गिलास में क्या ले लें आप, जल ले लें। तो आप क्या करेंगे, जल को ऐसे तिरछा करेंगे तो जल की रफ्तार तेज होगी और जो, जो हमारा हनी है उसको हम करेंगे तो वो जो है उसकी थोड़ी स्लो होगी। क्यों होगी, क्योंकि उसकी जो शहद की हनी की जो विस्कोसिटी है वो ज़्यादा है और लिक्विड के मुकाबले, यानी वाटर के मुकाबले, ठीक है, समझ गए। तो अभी विस्कोसिटी आएगा टॉपिक तो उसमें ज़्यादा हम विस्तार से बताएंगे, ठीक है। देखिएगा कैसे क्या आगे बढ़ते हैं। तो इसकी डेफिनेशन ऐसे भी, इसी के कई नाम और हैं हमारे, और भी नाम जान लीजिए। कभी-कभी क्या Perfect fluid ना करके और भी फ्लड नाम से आ सकता है, तो इसके कई नाम और जान लीजिए, ठीक है। अथवा इसकी ऐसी और डेफिनेशन ऐसा भी हम कह सकते हैं, ए फ्लड डेफिनेशन दूसरी ले लीजिए, ए फ्लड ये मैथमेटिक्स के अकॉर्डिंग, ये हमारी जनरल फिजिक्स के अकॉर्डिंग है, ठीक है। A fluid, a fluid is said to, is said to be perfect, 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 perfect होगा इफ यदि it does not, does not exist, does not exist, sorry exist नहीं होता यहाँ पर, आई एग्जिस्ट होगा, यानी ई एक्स आर टी, ठीक है, ठीक है। Any shearing, Shearing stress, stress however, however small. देखिए चाहे जितना भी छोटा आपका जो है तरल हो, चाहे जितना भी छोटा, उस पर क्या काम नहीं करना चाहिए, उसमें बिल्कुल भी शियरिंग स्ट्रेस नहीं होना चाहिए। तो ऐसे ही जो हमारा लिक्विड होगा यानी जो फ्लूइड होगा वो हमारा क्या होगा, वो Perfect होगा। क्या होगा, वो Perfect होगा, यानी उसमें क्या नहीं होना चाहिए, शियरिंग स्ट्रेस नहीं होना चाहिए। शियरिंग स्ट्रेस होगा तो हमारा वो किसमें चला जाएगा, फिर Real Fluid में चला जाएगा। और जितने भी हमारे Perfect है जो फ्लूइड है वो प्रकृति पर नहीं है, ओनली ये हमारा कैसा है, इमेजिनरी है। कैसा है जी, इमेजिनरी फ्लूइड है, यानी कल्पना के तौर पर, ठीक है। जैसे हमारी आइडियल गैसेस नहीं होती हैं, लेकिन हाँ थोड़ा लगभग होती हैं, उसी प्रकार से हमारा Perfect fluid भी ऐसा ही होता है, ठीक है। तो यहाँ से हम इसके कई और नाम ले, ले लीजिए, कौन कौन से नाम होते हैं इनको नाम भी जान लीजिए। इसके और भी नाम होते हैं कौन कौन से, फ्रिक्शनल लेस फ्लूइड होता है, इसी को हम ऐसा भी कह सकते हैं, यानी इस मतलब इसमें घर्षण नहीं होता, फ्रिक्शन, ठीक है, फ्रिक्शनल, फ्रिक्शन लेस, ठीक है, मतलब इसमें फ्रिक्शन नहीं होता है तो इसको फ्रिक्शन लेस फ्लूइड भी बोल सकते हैं, ठीक है। इन विस्कोकस कह सकते हैं, इन विस्कोकस, ठीक है, ऐसा भी फ्लूइड कह सकते हैं, है ना, या हम नॉन भी कह सकते हैं, इन विस्कोकस का हमने नॉन विस्कोसस भी कह सकते हैं। एंड साथ ही हमारा इसको हम Ideal Fluid भी कहते हैं। क्या कहते हैं, Ideal Fluid, Ideal Fluid भी इसी का नाम है, ठीक है। देखिए अभी इसमें जो टॉपिक इसमें नहीं आया डेफिनेशन, क्योंकि डेफिनेशन आएगी तो इतना ही आप लिख देंगे पर्याप्त है। यानी a fluid which is incompressible and having no viscosity is known as perfect fluid. तो जी ये भी लिखेंगे आप साथ में, साथ में आप ये भी लिख दीजिएगा, मतलब शियरिंग स्ट्रेस नहीं होगा, यानी a fluid is a said to be perfect if it is does not exert an shearing stress, यानी उसमें शियरिंग स्ट्रेस नहीं होगा तो हम जो है चाहे वो जितना भी छोटा लिक्विड हो, चाहे छोटे से छोटा भी, अ, मैटर होगा आपका, तो उसमें भी हमारा स्ट्रेस नहीं कार्य करेगा, तो हमारा Perfect fluid होगा, ठीक है। इतना आप समझ गए हो। चलिए ज़्यादा समय हो रहा है, चलिए देख लेते हैं जल्दी से हम जो है इनमें डिफरेंस देख लेंगे आज की वीडियो में, Perfect और Real Fluid में डिफरेंस क्या होता है, ठीक है। वो तो आप जान समझ ही चुके हैं, ये Perfect ऐसा है तो Real Fluid कैसा होगा, वो कंप्रेसिबल होगा, उसमें विस्कोसिटी पाई जाएगी, तो उसकी डेफिनेशन लिखना नहीं पड़ेगी हम, इससे हम आप समझ सकते हैं। और अभी हम इसका डिफरेंस बताएंगे तो उसमें आप जो क्लियर कर लेंगे, ठीक है। चलिए देखते हैं आगे। देखिए दोनों में डिफरेंस हम देखेंगे कैसा क्या है, समझ जाइएगा, ठीक है। देखिए कैसे <clears throat> एन आइडियल या एन Perfect, इसी के दूसरे नाम लिखे दे रहे हैं ताकि आपको ध्यान में आ जाए। An ideal fluid, fluid is one which in which क्या हो जाएगा, an ideal fluid is one which incompressible, एक साथ है दोनों, ठीक है जी, एक साथ है, इनकम्प्रेसिबल And and has no viscosity, no viscosity. एक तो पॉइंट हमारा यही आ जाएगा, है ना, विस्कोसिटी, ठीक है, विस्कोसिटी एंड साथ में देखिए विस्कोसिटी नहीं रहेगा और साथ में हम ऐसा भी कह सकते हैं उसमें शेयरिंग फोर्स नहीं रहेगा। कैसा नहीं रहेगा, shearing force, shearing sorry force नहीं स्ट्रेस, क्योंकि यूनिट हमारा होता है, ठीक है, ये होगा। आगे बढ़ेंगे, इसकी हम ऐसा इसमें क्या करेंगे हम, ठीक है, ए फ्लड, ए फ्लड हैज क्या रखेगा वो, विस्कोसिटी भी रखेगा, है ना, विस्कोसिटी, और क्या रखेगा, viscosity, surface tension, surface tension means हमारा वही आ गया पृष्ठ पूरा, एंड और साथ में कैसा कर सकते हैं, फाइनाइट कंप्रेसिबल कर सकते हैं, फाइनाइट कंप्रेसिबल, कंप्रेसिबिलिटी, बिलिटी लिख दीजिए सही रहेगा, इज, ठीक है, नॉन एज, इसकी डेफिनेशन चलो आती है लिखने के तो बना सकते हैं, known as real fluid, real fluid, एक बार एक्सप्लेन कर देता हूँ मैं, ठीक है, एन आई ये तो आप समझ गए होंगे। ए फ्लड हैज विस्कोसिटी, यानी एक ऐसा ऐसा तरल जो कि विस्कोसिटी, सरफेस टेंशन कार कर रहा हो, and finite compressibility is known as real fluid, ठीक है। तो जी आप समझ गए होंगे। एक तो डेफिनेशंस वाला अंतर हो जाता है, दूसरा अंतर देख लीजिए। देखिए मैंने क्या बताया, ये खाली इमेजिनरी है, तो इसको हम ऐसा कह सकते हैं, an ideal, ideal fluid, fluid are imaginary, क्या है जी हमारा, इमेजिनरी है, ठीक है, इमेजिनरी है, और साथ में हमारा क्या कह सकते हैं, डू नॉट एग्जिस्ट। जब जी इमेजिनरी है तो जी हमारा प्रकृति यानी नेचर जो उसमें एग्जिस्ट नहीं करेगा, do not exist in nature, nature, ठीक है, मीन्स हमारा जी नेचर में एग्जिस्ट नहीं करेगा। जब जी नेचर में नहीं करेगा तो जी करेगा हमारा, तो हम यहाँ लिख सकते हैं they exist, exist in nature. तो आपको देखिए यदि आप ज़्यादा से ज़्यादा जी याद रखेंगे पॉइंट तो हो सकता है एक आध भूल जाए, तो आप कम से कम दो तो लिख सकते हैं। यदि आप एक ही दो याद रखेंगे तो हो सकता है एक चला जाएगा तो एक पॉइंट में मज़ा नहीं आएगा ना फिर, है ना। इस वजह से जो है ना तीन, कम से कम तीन तो याद रखिएगा ही, ठीक है। तो ये हो गया तीसरा। हम ऐसा भी कह सकते हैं क्या, इसी को हम थोड़ा और अलग से भी लिख सकते हैं कि any plane, any plane surface of किसका, किसी का भी, मतलब कोई सा भी हमारा कौन सा हो, Perfect, Perfect fluid Perfect fluid is always always normal. क्या होता होगा, देखिए जब उसमें ये वाला नहीं होगा शेयरिंग स्ट्रेस तो कौन सा बचा अब हमारा बच्चा नॉर्मल है ना, नॉर्मल टू द सरफेस, ठीक है, सरफेस, ठीक है। और तीसरा हमारा क्या हो जाएगा, एनी प्लेन, इसी का भी डेफिनेशन बना दिए, सरफेस ऑफ क्या हो जाएगा, real fluid, real fluid both कौन दोनों होंगे, यानी उसमें शेयरिंग स्ट्रेस होगा और कौन सा होगा हमारा, and normal, normal stress exist, क्या होंगे दोनों ही हमारे एग्जिस्ट करेंगे। ये रहे हमारा, हमने पढ़ा है difference between perfect and real fluids. तो आशा करता हूँ आपका यह वीडियो जो है आपको समझ आया होगा। फिर भी कहूँ कहीं पर भी आपको डाउट है तो जो है हमें, हमें व्हाट्सएप ग्रुप पर या जो है हमें पर्सनली मैसेज करके जो हमसे जो है इनके बारे में डिस्कशन पूछ सकते हैं, जहाँ पर भी आपको समझ ना आया हो। चलिए फिर मिलेंगे हम इसका नेक्स्ट वीडियो लेकर के बहुत जल्द। तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम।